इस नुस्के को सिर्फ आदे घंटे लगा लो आपके बाल जड़ से काले हो जाएंगे नमश्कार दोस्तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की जुडियों हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपने सफेद बालों को जड़ से काला बना सकते हैं दोस्तो माना जाता है कि जब दोस्तो हमारी उमर बढ़ने लगती है इसका में कारण दोस्तो होता क्या है सराब पीना, स्मोकिंग करना और दोस्तो अनल्थी डाइट खाना मतलब की दोस्तो जंकपूर रिलेटेट चीजे खाना उसकी वज़े से दोस्तो हमारे बालों को अच्छी तरह से नुट्रिशन नहीं मिल पाती जिसके वज़े से दोस्तो हमारे बालों का सफेद होना स्टार्ट हो जाता है और दोस्तो जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तो हमारी परसनल्टी में जितना ज़्यादा हमारा चैरा होता है उसी के साथ दोस्तो हमारे बालों का भी ज़्यादा युगदान ना ही किसी के सामने से खसने से कतराते हैं ना तो इस तो खुल करकर बात कर पाते हैं दोस्तो इसका मेन करण और भी होता है जैसे कि दोस्तो केमिकल प्रोड़क का इस्तमाल करना और दोस्तो चीपेस्ट जैल लगाना और दोस्तो इस्टेटनिंग जैसी चीजों का इस्तमाल कर और दोस्तों को मैं एक चीज ओर बता देता हूं, जब आप नाके आरहे ओंओ, then make better, और दोस्तों एक बालो को एक डूर में बहन facto सूप दरना है, तो जैसे कि आप देख रहें कि मैंने चीज क्या ले रख lore कह सबसे पहले आपको जो लेना वह दोस्तो हमारा क्लीन बाॉल में दोस्तो आपको सबसे पहले जो चीज gift करनी है वह दोस्तो यह आवला का पाउडर यदि दोस्तो अगर आपके पास आवला है तो दोस्तो आप उसका juice भी इस्तमाल कर सकते हैं यह दोस्तो आपको किसी भी general store पे easily evaluate हो जाएगा आवला का powder जैसे कि दोस्तो आप सभी जानते होंगे आवला के powder में क्या-क्या properties पाई जाती हैं जैसे कि दोस्तो ये हमारे digestive system को ठीक करता है और दोस्तो हमारी आगूप की रोसुनी को बढ़ाता है और दोस्तो ये जल्दी से बुडापा नहीं याने दिता है वैसे ही दोस्तो हमारे बालों को मजबूती देता है और दोस्तो हमारे बालों को जड़ से काला बनाता है तो दो जो कि अगर आप महिला थो हमारा यह बहुत ज़ए र tool का तेल ले ना उज़ीद वह अगर पास बदाम का इस्तेमाल करते हैं। मतलब भी दोस्तो आपको इन दोनों तेलों का ही इन दो तेलों में से एक का ही इस्तमाल करना है दोस्तो आपको एक चम्मच के तकरीबन इसे ले लेना है कुछ इस परकार से देखिए दोस्तो कुछ इस परकार से आपको ये ले लेना है देखिए दोस्तो कुछ इस परकार से जैसे कि दोस्तो आप देख रहे हैं मैंने ये ले लिया है अब दोस्तो आपको करना क्या है वो दोस्तो ध्यान से देख लीजिए तो दोस्तो अब आपको इसके अंदर लास्ट और आखरी तो दोस्तो आपको इसे तकरीबन दो से डेड़ चमच ले लेना है जिससे कि दोस्तो हमारे नुष्का बन जाए जब यह दोस्तो आप इस नुष्के को मिक्स करेंगे तो दोस्तो आपको इनुष्का कुछ इस परकार से नजराने लेगे जैसे कि दोस्तो आप देख रहे हैं तो दोस्तों अम मैं आपको बताते हूं, इस नुष्के को आपको कब और कैसे अपलाई करना है। और दोस्तो आदे घंटे तक यूँ ही लगे छोड़ देना है और दोस्तो जो लोग जो पर दाते हैं तो दोस्तो वो इस नुस्के को रात को इस्तमाल कर सकते हैं आदे गंटे यहीं लगे छोड़ देने के बाद दोस्तों आपको अपने बालों को ठंडे पानी से धोलेने के साथ ही दोस्तों आप देखेंगे आपके सफेद बालों की समस्या जड़ से खतम होने लगी है और दोस्तों आपके बाल काले वे मजबूत दिखाए देने लगी है और दोस्तो इस नुश्के को आपको हफते में दो बार इस्तमाल करना है और दोस्तो महीने में इस परकार से आपको इस्तमाल करना है इस परकार से इस्तमाल करने के साथ ही दोस्तो आपके पुराने से पुराने जिद्दी से जिद्दी सफेद बाल जड़ से काले हो जाएंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आए होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो के लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और दोस्तो यदि आपका कोई family friends से member इस परेशाने से जूज रहा हो तो दोस्तो उन भाई को साथ भी whatsapp पे facebook पे share कीजिए ताकि दोस्तो उनका भी हो सके फायदा और दोस्तो यदि अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो हमारे चैनल को subscribe करें और दोस्तो बाज़ो के नोडिक्सेन बेल को दबाएं ताकि आपको हमारी नई वीडियो की जान करी सबसे पहले मिल चुके धन्यवाद